स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा चार से पाँच में विषय हिंदी का Grahkarya, जो कि तीस सितंबर का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खाली स्थान में सही शब्द लिखकर वाक्य को पूरा करें। पहला भरा हुआ है। दूसरा देखिए, राहुल अपने घर में सबसे बड़ी संतान है। इसमें क्या लिखेंगे आप? बड़ी। अगला देखिए, मेरी दीदी कैसे स्वभाव की है? सरल स्वभाव की। तो सरल आएगा इसमें। अगला देखिए घ, मोहिनी एक अच्छी तैराक है। यहाँ पे क्या आएगा? अच्छी। अगला देखिए, दिए गए वाक्यों में विशेषण शब्द के नीचे रेखा खींचकर विशेषण शब्द लिखिए। पहला भरा हुआ है। अगला देखिए, दिनेश एक शरारती लड़का है। इसमें विशेषण कौन है? शरारती। तो यहाँ पे आप लिख देंगे शरारती। अगला देखिए, मीरा मेहनती लड़की है। इसमें मेहनती विशेषण है, यहाँ पे लिख देंगे मेहनती। अगला है, शीला के बाल घुंघराले हैं, घुंघराले विशेषण है, यहाँ पे घुंघराले लिख देंगे। अगला है, नीचे दिए गए विशेषण शब्द से वाक्य को पूरा करें। आज भोजन बहुत क्या आएगा? स्वादिष्ट। यहाँ पे आएगा पहले में स्वादिष्ट। यहाँ पे एक लिख देता हूँ, एक लिख देता हूँ इसके ऊपर, यहाँ पे आएगा स्वादिष्ट। अगला देखिए, मेघना क्या करती है? सुरीला गाती है। दो नंबर पे सुरीला आएगा। सड़क पर कौन दौड़ रहा है? घुड़सवार दौड़ रहा है। कैसा घुड़सवार है? इसको अपन आगे देखते हैं, जो बचेगा वो भर देंगे। आगे देखिए, आज मैंने एक बड़ा चूहा देखा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? बड़ा, चार नंबर पे। शालू बहुत सुंदर लिखती है, पाँच नंबर पे सुंदर आएगा, यहाँ पे सुंदर लिखेंगे। अगला है च, आज मैंने खट्टी इमली खाई, छह नंबर पे खट्टी आएगा। अगला है मोहित कैसा बालक है? होशियार बालक। तो यहाँ पे आएगा सात होशियार। अगला है रचना, रचना क्या है? छोटे बच्चों के साथ खेलती है। तो यहाँ पे आठ में छोटे आएगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? घुड़सवार में दो। सड़क पर दो घुड़सवार दौड़ रहे थे। तो ये था हमारा। आगे चौथा देखते हैं, विशेषताओं के आधार पर मिलान करना है। पौधे कैसे होते हैं? हरे भरे। फूल कैसे होते हैं? लाल, पीले, गुलाबी। खिलौने कितने होते हैं? बहुत सारे। वृक्ष कैसी होती है? वृक्ष कैसे होते हैं?
वृक्ष कैसे होते हैं? बड़े छोटे। कोयल कैसी होती है? काली। बच्चे कितने होते हैं? कुछ। तो इस प्रकार से आपको भरना था। तो बच्चों, ये था हमारा आज का Grahkarya. चार से पाँच के लिए जुड़े रहे चैनल से। धन्यवाद।